जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं class twelfth social science geography अर्थात भूगोल के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहे दोस्तों। जैसा कि आपको पता है, इस चैनल पर board exam 2023 की बेहतर तैयारी कराई जा रही है। सभी सब्जेक्टों का क्वेश्चन बाय क्वेश्चन तैयारी कराया जा रहा है। इस समय आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जा रहे हैं सभी सब्जेक्टों का। अगर आप चाहते हैं आपका 90 परसेंट के ऊपर रिजल्ट बने तो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए और जो भी इस चैनल पर तैयारी कराया जा रहा है पूरा एक एक क्वेश्चन पढ़ जाइए, उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा जो इस चैनल पर पढ़ाया जा रहा है। गारंटी के साथ अगर आप बेहतर रिजल्ट लाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना आप मत भूलिए। और सभी सब्जेक्टों की तैयारी कराई जा रही है इस चैनल पर, आप घर बैठे आसानी से तैयारी कर सकते हैं, कम समय में बेहतर तैयारी, ठीक है, सभी सब्जेक्टों की। बस आपको करना क्या है, जो जो पढ़ाया जा रहा है उसका एक अलग से नोटबुक बनाइए और जो जो पढ़ा रहे हैं उसी को तैयार करिए, ठीक है। उससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपके board exam में नहीं आएगा तो नहीं आएगा। और आगे मैं मॉडल पेपर भी सॉल्व कराने वाला हूं, अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए रहेंगे तो आप मॉडल पेपर का वीडियो नहीं देख पाएंगे, ठीक है। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यह भी आपको पता है कि social science से कुल 20 बहुविकल्पी प्रश्न आपके board exam में पूछे जाएंगे, जो काफी इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाले हैं दोस्तों आपको 90 परसेंट रिजल्ट बनाने में। अगर यहां से अगर जो भी क्वेश्चन गलत होगा वो हमेशा रिजल्ट आपका डाउन करता चला जाएगा। तो आप प्रयास करें कि जो बहुविकल्पी क्वेश्चन है वो आपका पूरा का पूरा सही होना चाहिए। तो वो कैसे सही होगा, अगर आप इस चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं, जितना पढ़ाया गया है पूरा तैयार कर लेंगे तो गारंटी है कि इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो इसके पहले मैंने हिस्ट्री अर्थात इतिहास का वीडियो करा दिया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उसका बता दिया है। अब इसमें मैं बताने वाला हूं ज्योग्राफी अर्थात भूगोल का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और साइंस का भी करा दिया गया, हिंदी का भी करा दिया गया। अब सभी सब्जेक्टों का करा दिया जाएगा। पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जाएगा, उसके बाद लघुत्तरीय प्रश्न कराया जाएगा, उसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न कराया जाएगा, ठीक है। सभी सब्जेक्टों का बारी बारी से क्वेश्चन बाय क्वेश्चन, और पहले ऑब्जेक्टिव करा दिया जाएगा, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घोत्तरीय कराकर आपका मॉडल पेपर सॉल्व कराया जाएगा, जिससे आप सॉल्व करके आसानी से नब्बे परसेंट ला लेंगे रिजल्ट। मैं इसकी गारंटी दे रहा हूं, ठीक है। करना कुछ नहीं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना है, जैसे जो जो आपको पढ़ाया जाए सिर्फ वही तैयार करते चलना है, ठीक है। तो चलो दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो काली मृदा दोस्तों सर्वाधिक उपयुक्त होती है। थोड़ा मैं फास्ट कराऊंगा, क्वेश्चन का सिर्फ आंसर आंसर बताऊंगा, ऑप्शन पढ़ूंगा तो वीडियो लंबा होता चला जाएगा। सिर्फ आप समझिए और अपने नोटबुक में लिखिए। और मेरे कहने का तात्पर्य है कि जो जो क्वेश्चन यहाँ पे कराए जा रहे हैं वो आप क्या करिए, अपने नोटबुक में लिखते चलिए और करते चलिए। अगर कपास उत्पादन की बात करेगा तो उसके कपास, हमेशा कपास की खेती काली मृदा में की जाती है। क्लियर? काली मृदा में की जाती है, क्लियर हो गया ना? और काली मृदा गुजरात महाराष्ट्र में पाया जाता है। अगर कहां पे होता है, कहां किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा तो गुजरात दिया रहेगा ऑप्शन तो गुजरात को टिक करिएगा, महाराष्ट्र दिया रहेगा तो महाराष्ट्र को टिक करिएगा। क्लियर? मेरे बात को आप सुनते भी रहिएगा, ये नहीं वीडियो स्किप कर करके आप वीडियो देख रहे हैं, जो मैं लिखा है बस वही लिख रहे हैं। यहाँ पे मैं कुछ समझाने वाला भी हूं, समझ लीजिएगा, उसके बाद आप अपने नोटबुक में लिखिएगा। हमारे समझाने के अनुसार काम करेंगे तभी बेहतर रिजल्ट आ पाएगा। ये नहीं कि बस जो मैं लिखा रहा हूं वही लिख लिए बस रिजल्ट बन गया अच्छा, ऐसा नहीं दोस्तों, जो समझा रहा हूं उसको भी समझते चलिएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा चाय की खेती के लिए उपयुक्त है? तो पर्वतीय जो मृदा है वो चाय के लिए खेती के लिए उपयुक्त है। देखिए यहां पे एक बात मैं समझाना चाहूंगा, अगर पर्वतीय मृदा न देकर यहां पे दे दे लेटराइट मृदा, क्या दे दे? लेटराइट मृदा, तो ध्यान दीजिएगा, तो लेटराइट मृदा आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे चाय की खेती के लिए उपयुक्त होता है। सबसे बढ़िया क्या होती है, कौन सी मृदा होती है? पहला का पर्वतीय मृदा ऑप्शन दिया गया है तो पर्वतीय मृदा को ही ऑप्शन टिक करिएगा। अगर पर्वतीय मृदा नहीं दिया गया, वहां पे लेटराइट दे दिया गया है, तो लेटराइट मृदा हो जाएगा चाय की खेती के लिए। क्लियर? चलो बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत की सर्वाधिक उपजाऊ मृदा है। तो जैसा कि आपको पता है भारत की सर्वाधिक उपजाऊ मृदा है वो जलोढ़ मृदा, ठीक है, ये सबसे उपजाऊ मृदा होती है जलोढ़ मृदा। अब देखिए दोस्तों question number four, question number four है जलोढ़ मृदा का निर्माण होता है, वो होता है नदियों से, अर्थात ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, ठीक है। मैं आंसर आंसर कराऊंगा, ठीक है, आप जो, जो ऑप्शन है सभी को नहीं पढ़ूंगा, क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर मैं कराऊंगा, आप लिखते चलिएगा। काली मृदा का निर्माण होता है, देखिए जलोढ़ मृदा का निर्माण नदियों से, अब काली मृदा का निर्माण क्या होगा? ज्वालामुखी विस्फोट से। कहीं पर ज्वालामुखी जहां विस्फोट हुए रहते हैं तो जल राख, जल कर जो भी राख वगैरह होते हैं तो उससे क्या होती है, उनकी मृदा क्या होती है, काली हो जाती है, ठीक है। तो फाइव नंबर का क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। थोड़ा कॉमन सेंस लगाएं तो अपने अपने आप कॉमन सेंस से आप अपने आप पकड़ लेंगे, ठीक है। जलोढ़ मृदा, जलोढ़ का मतलब जो जल में लोड हो, जरा जमा हो, तो वो कहाँ, जल कहाँ होता है, नदियों में, तो नदियों से जलोढ़ मृदा, ठीक है। काली मृदा, काली क्या होती है, कोयला राख, तो क्या होता है, कोई चीज जलने से काला होगा तो काला होने का मतलब ज्वालामुखी विस्फोट से, ठीक है, क्लियर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जलोढ़ मृदा पाई जाती है। अब देखिए जलोढ़ मृदा कहां से बनती है, नदियों से। अब बोल दिया जलोढ़ मृदा कहां पर पाई जाती है, तो देखिए जलोढ़ मृदा मैदानी क्षेत्र अर्थात खेतों में जलोढ़ मृदा पाई जाती है, न कि रेगिस्तान में, न कि पठारी क्षेत्र में, न ही पर्वतीय क्षेत्र में, ठीक है। जलोढ़ मृदा मैदानी क्षेत्र में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। लाल और पीली मिट्टी पाई जाती है तो वो मालवा प्रदेश में पाया जाता या पाई जाती है। क्लियर? चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, एजेंडा 21 का संबंध किससे है? तो एजेंडा 21 का संबंध है सतत पोषणी विकास से। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा भी जा चुका है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 29, सॉरी 29 नहीं 9, ठीक है। सतत पोषणी विकास की अवधारणा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और विकास सम्मेलन यूएनसीईडी में कब अपनाई गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1972 में। क्वेश्चन नंबर 10 है, रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस वर्ष हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे में। क्वेश्चन नंबर 11 है, पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन है। पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन है वो है हिमनद। क्लियर, समझ रहे हैं ना सब? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 हो गया। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 12 को। क्वेश्चन नंबर 12 में बोल रखा है, निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? 12 का बोला है, देखिए भाई मैंने शुरू में ही बताया कि काली मिट्टी कहां पाई जाती है, गुजरात और महाराष्ट्र में। तो यहाँ पे ऑप्शन गुजरात दिया गया तो गुजरात को ही आप टिक कर दीजिएगा। अगर महाराष्ट्र दिया रहेगा तो आप महाराष्ट्र को टिक करिएगा। क्लियर? चलिए दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन आएगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिक सिंचाई। क्वेश्चन नंबर 14 है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार खेती की जाती है? तो सीढ़ीदार जहां पे पहाड़ होंगे वहीं पे सीढ़ीदार खेती होगी। तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, सब ज्यादा पहाड़ कहां पे है? यहाँ पे उत्तराखंड में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तराखंड। अर्थात सीढ़ीदार खेती कहां पे होती है? उत्तराखंड में। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 15 है, निम्नलिखित में से किसकी अधिक मात्रा जलोढ़ मिट्टी में पाई जाती है? सबसे ज्यादा मात्रा पोटास, चूना, फास्फोरस, इनमें सभी। तो देखिए पोटास, चूना, फास्फोरस, जलोढ़ मिट्टी में तीनों पाए जाते हैं, अर्थात इनमें से सभी राइट आंसर हो जाएगा option number D. Clear? Question number 16 है, निम्न में से कौन सा एक व्यक्ति व्यक्तिगत संसाधन नहीं है? बागान, चारागाह, भूमि या खनिज संसाधन। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी, खनिज संसाधन। ठीक है, ये व्यक्तिगत संसाधन नहीं है, खनिज संसाधन अपने से बनाते हैं, ठीक है। ये संसाधन अपने है ही नहीं, व्यक्तिगत संसाधन तो है ही नहीं खनिज संसाधन, ये हमें प्रकृति से प्राप्त होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भारत में वन भूमि का प्रतिशत क्या है? भारत में वन भूमि का प्रतिशत क्या है? तो इक्कीस दशमलव चार प्रतिशत वन भूमि है भारत में। क्लियर? चलो दोस्तों हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एटीन। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन, किस तिथि को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, पांच जून, बहुत बार पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, निम्नलिखित भागों में से ज्वारी वन कहां पाए जाते हैं? तो वो पाए जाते हैं ज्वारी वन डेल्टाई भागों में, ज्वारी वन डेल्टाई भागों में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, चिपको आंदोलन संबंधित है, तो चिपको आंदोलन वन संरक्षण से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, भारत में सबसे पहले वन एवं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? तो उन्नीस सौ बहत्तर में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, टाइगर प्रोजेक्ट किस वर्ष आरंभ किया गया? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, टाइगर प्रोजेक्ट किस वर्ष आरंभ किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिहत्तर में, अर्थात ऑप्शन नंबर ए। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दो भाई, आपके लिए इतना मेहनत करते हैं तो कम से कम इतना तो आपका हक बनता है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत में वनों के अंतर्गत सर्वाधिक प्रतिशत भूमि निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, तो देखो मिजोरम में सबसे ज्यादा भूमि प्रतिशत पाई जाती है किसका? वनों का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, किस राज्य में सुंदरवन स्थित है? किस राज्य में सुंदरवन स्थित है? अर्थात पश्चिम बंगाल व राज्य है। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सुंदरवन कहां पाए जाते हैं? सुंदरवन कहां पाए जाते हैं? देखिए क्वेश्चन यहीं पर चेंज हो गया। पहला पूछा सुंदरवन स्थित है किस राज्य में, तो पश्चिम बंगाल हो गया। अब बोला सुंदरवन कहां पाए जाते हैं, तो गंगा डेल्टाई क्षेत्र में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, वनों पर आधारित उद्योग है। वन पर आधारित उद्योग क्या है ये आपको बताना है। माचिस उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, स्टील उद्योग। तो वन से सिर्फ हम माचिस बना सकते हैं, जितना इसमें से ऑप्शन दिया है सिर्फ एक ही उद्योग कर सकते हैं, वो भी माचिस का, ठीक है, क्लियर। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ।
अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन बोला है, वनों को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित में से कौन से कारक हैं? वनों को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित में से कौन कारक हैं? तो वो है भूगर्भिक संरचना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। उष्ण कटिबंधी वर्षा या सदाबहार वर्षा वन क्षेत्र में वर्षा होती है। किस वर्ष किस वर्ष क्षेत्र में होती है? अगर वर्षा होती है तो कितने में होती है? 250 सेंटीमीटर से अधिक होती है। ठीक है, क्लियर, याद रहेगा ना? चलिए देखिए 29 क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन सदाबहारी वन का वृक्ष है? महोगनी। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? महोगनी, अर्थात ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कांटेदार वन का वृक्ष है? तो कांटेदार वन का वृक्ष है कैक्टस, अर्थात थर्टी का राइट आंसर ए हो जाएगा। अब देखिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन, मानसूनी वन किसे कहते हैं? तो ज्वारी वन को ही मानसूनी वन कहते हैं, अर्थात थर्टी वन नंबर का ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं next question thirty two. Thirty two है दोस्तों, किस राज्य में सुंदर वन स्थित है? अभी देखिए क्वेश्चन कराया गया, ये क्वेश्चन क्या हो रहा है? रिपीट हो रहा है। तो रिपीट हो रहा है, अपने से आप कर लेंगे या मैं करा दूं? चलो छोड़ो, करा ही देता हूं। ऑप्शन नंबर इसका सी पश्चिम बंगाल। ठीक है, अब देखिए thirty three number, thirty three number question है, भारत के प्रथम नेशनल पार्क की स्थापना किस वर्ष हुई? तो 1936 में, अर्थात ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। ठीक है, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, भारत में वन नीति का निर्माण किया गया। थर्टी फोर नंबर में बोल दिया नीति निर्माण, वन नीति निर्माण कब किया गया? तो दोस्तों उन्नीस सौ बावन में। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, ग्रीन इंडिया मिशन प्रारंभ किया गया। तो ये ग्रीन इंडिया मिशन 2014 में प्रारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, हरा सोना निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? हरा सोना निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? तो वो हम बोलते हैं प्राकृतिक वनस्पति को हरा सोना कहते हैं। जहां पर प्राकृतिक वनस्पति होता है उसे हम बोलते हैं हरा सोना। अगर हम आपसे क्वेश्चन करें कि काला सोना किसे कहते हैं, आप ध्यान दीजिएगा, ये मैं आप कमेंट में बताइएगा मुझे, काला सोना किसे कहते हैं। ठीक है, काला सोना किसे कहते हैं, इसका मुझे आप डायरेक्टली आंसर बताइएगा कि काला सोना किसे कहते हैं। जिस तरीके से हरा सोना प्राकृतिक वनस्पति हो गया, उसी तरीके से काला सोना किसे कहते हैं, मैं आपके कमेंट को पढ़ूंगा। ठीक है, और देखता हूं कि आप लोग कितने लोग सही आंसर दे लेते हो। चलो दोस्तों, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन।
अब देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, ग्रीन इंडिया मिशन का उद्देश्य निम्नलिखित में से क्या था? क्या था? जलवायु परिवर्तन था। ठीक है, थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। थर्टी एट है, टिहरी बाँध किस नदी पर बनाया गया है? तो वो भागीरथी नदी पर बनाया गया है टिहरी बाँध। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा रिहंद। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कृष्णा नदी पर। ठीक है, क्लियर। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों, question number forty one. Question number forty one है, चंबल परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो चंबल परियोजना दोस्तों मध्य प्रदेश और राजस्थान से संबंधित है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका, सॉरी सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, विश्व में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो वो होती है मासिनराम अर्थात मेघालय में। क्लियर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, टिहरी बाँध परियोजना किस राज्य में स्थित है? अभी देखिए बोला है टिहरी बाँध परियोजना किस राज्य में स्थित है। अभी मैंने बताया कि इसके पहले क्वेश्चन कराया कि टिहरी बाँध किस नदी पर बनाया गया है, तो टिहरी बाँध भागीरथी नदी पर बनाया गया है। अब आपसे पूछ रहा है टिहरी बाँध परियोजना किस राज्य में स्थित है, तो किस राज्य में होगा दोस्तों? उत्तराखंड, क्योंकि भागीरथी नदी वहीं से भी निकली है, इसे हम गंगा जी कहते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखिए 44 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बहुउद्देशीय परियोजना को किसने आधुनिक भारत का मंदिर कहा? बहुउद्देशीय परियोजना को किसने आधुनिक भारत का मंदिर कहा? वो थे जवाहरलाल नेहरू जी। क्लियर। चलो बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 45। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 45, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना की बात की जाएगी तो वो सतलुज नदी पर क्या है, निर्मित है। क्वेश्चन नंबर 46 है, दामोदर घाटी परियोजना संबंधित है। 46 का तो वो है दामोदर घाटी परियोजना, वो है पश्चिम बंगाल से संबंधित है। क्लियर। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 47 है, हीराकुंड परियोजना किस नदी पर, हीराकुंड परियोजना किस नदी पर निर्मित है? वो है महानदी। क्लियर, समझ रहे हैं ना? ये सब जितने भी परियोजनाएँ मैं करा रहा हूं सबको अच्छे से आप तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, मैं यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं सबको आपकी गारंटी तैयार करने के। ठीक है, अब देखिए 48 नंबर क्वेश्चन है, रिहंद बाँध परियोजना किस राज्य में बनाई गई? तो रिहंद बाँध परियोजना जो है वो है उत्तर प्रदेश, अर्थात ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा इसका। ठीक है, अब देखिए 49 नंबर क्वेश्चन है, हीराकुंड बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में स्थित है? देखिए कुल जितने भी योजना परियोजना मैं बता रहा हूं इसको आप तैयार जरूर कर लीजिएगा। तो वो हीराकुंड बहुउद्देशीय परियोजना वो है उड़ीसा में। किसमें है? उड़ीसा में। क्लियर। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, श्वेत क्रांति संबंधित है। तो श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से, क्योंकि श्वेत दूध जो होता है वो सफेद ही होता है, तो श्वेत मतलब सफेद, सफेद क्रांति किससे होगा? दूध से। ठीक है, अब हम थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं फसल से संबंधित। यहां पर फसल से संबंधित घुमा फिराकर क्वेश्चन पूछेगा, थोड़ा इसी को समझिएगा, थोड़ा स्टॉप हो जाइए, रुक जाइए, अब स्क्रीनशॉट लेना बंद करिए, अभी आप समझिए। अगर आपसे पूछ ले फसल कितने प्रकार के होते हैं, तो फसल तीन प्रकार के, रबी, खरीफ और जायद की फसल। क्लियर? तीन दिया रहेगा ऑप्शन में, बोलेगा फसल कितने प्रकार के होते हैं, तो फसल तीन प्रकार के होते हैं। अगर आपसे पूछे रबी फसल की बुआई कब होती है, तो अक्टूबर से दिसंबर में होती है। खरीफ फसल की बुआई कब होती है? मई से जुलाई तक होती है। और जायद फसल की मार्च से जून तक होती है। ये इनकी जायद की फसल की यहां पर समय सीमा है। ठीक है, रबी की फसल गेहूं, जौ, मटर, चना, सरसों आदि। और खरीफ की फसल धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, तूर, मूंग, उड़द, कपास, जूट, मूंगफली, सोयाबीन आदि। खीरा, खरबूजा, तरबूजा, सब्जियां, चारा, ये किसका है फसल? जायद की फसल है। क्लियर? अगर आपसे पूछ दे, जैसे क्वेश्चन आपसे पूछ ले, गेहूं या निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है, दे दे गेहूं, धान, मक्का, ज्वार, तो इसमें से कौन सा रबी की फसल होगा? गेहूं। ठीक है, या पूछ ले निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल नहीं है, अब दे दे गेहूं, जौ, मटर और उसके बाद एक ऑप्शन ले ले खीरा, तो खीरा क्या होगा? ये जायद का फसल हो जाएगा, रबी का फसल नहीं होगा। तो इन फसलों को अच्छे से आप तैयार करिएगा, घुमा फिरा के यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अभी मैं यहाँ आगे आपका दोस्तों मैं मॉडल पेपर कराने वाला हूँ, सॉल्वर सॉल्व कराने वाला हूँ, तो आगे और अच्छे समझ में आ जाएगा। अभी सिर्फ मैं फटाफट वीडियो करा रहा हूं तो इसको आप समझते चलिए। ठीक है, अब देखिए 51 क्वेश्चन है, कौन कृषि आगत का निर्विष्ट नहीं है? कौन किस कृषि आगत का निर्विष्ट नहीं है, तो कृषि से संबंधित उद्योग नहीं होता, अर्थात राइट आंसर हो जाएगा उद्योग। क्लियर? ऑप्शन पढ़ेंगे तो आपको ऑप्शन पढ़ने पर भी समझ में आ जाता है कि कौन सा ऑप्शन ये बता रहा है कि क्या नहीं है। क्लियर? चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 52। आप देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 52 बोला इसमें निम्नलिखित में से कौन सी नकद फसल नहीं है? चाय, कपास, गेहूं, गन्ना नगद फसल नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गेहूं। चाय, कपास, गन्ना नगद फसल है और गेहूं जो है नगद फसल नहीं है। ठीक है, 53 नंबर क्वेश्चन है, सोयाबीन के उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो सोयाबीन के उत्पादन में है मध्य प्रदेश। 54 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रदेश में गेहूँ सर्वाधिक पैदा होती है? तो वो है उत्तर प्रदेश, ठीक है। 55 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, हरित क्रांति विशेष रूप से संबंधित किससे? कृषि उत्पादन से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Fifty number six question है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य कहवा का सर्वाधिक उत्पादन करता है या उत्पादन करता करती है? जो भी हो, इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा तो आपका हमेशा होगा ऑप्शन नंबर सी, या आप जो भी दे कर्नाटक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 57, निम्न में से कौन सा राज्य कपास का मुख्य उत्पादक स्रोत है? अब इसके पहले कहवा, कहवा कर्नाटक हो गया, अब बोल रहा है कपास, ध्यान दीजिएगा, राज्य कपास का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। तो कपास जो है दोस्तों वो गुजरात उत्पादन ज्यादा करता है। 58 है दोस्तों, भारत में सर्वाधिक रबड़, अब रबड़ की बात किया है, रबड़ उत्पन्न करने वाला राज्य है, तो रबड़ कहाँ से ज्यादा मिलता है आपको? मिलता है हमें केरल से, अर्थात option number B is right, ठीक है। 59 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जूट उत्पादक राज्य है? तो वो है पश्चिम बंगाल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 60 है, दालों का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है, तो मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। दालों का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है तो क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में दाल ज्यादा होता है, ठीक है, अर्थात अरहर की खेती। रानीगंज कोयले की खान स्थित है। रानीगंज कहाँ है दोस्तों, जानते हो? नहीं जानते हो? चलो बताता हूँ, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए रानीगंज कोयले की खान स्थित है तो पश्चिम बंगाल में। अगर आपसे पूछा जाए रानीगंज संबंधित है तो कोयले से संबंधित है, ठीक है। रानीगंज का, रानीगंज जो है कोयले की खान है और रानीगंज संबंधित है पूछा जाए तो कोयले से संबंधित है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 62 है, मुंबई हाई का संबंध किससे है? मुंबई हाई का संबंध किससे है? तो वो है खनिज तेल से। क्वेश्चन नंबर 63 है, बॉक्साइट अयस्क है तो ये हो जाएगा एल्युमिनियम का। बॉक्साइट जो अयस्क है वो किसका है? एल्युमिनियम का। चलो दोस्तों बचे हुए क्वेश्चनों को हम आगे देख लेते हैं। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 64, भारत में अभ्रक उत्पादन में किस राज्य का प्रथम स्थान है? यहाँ पर अभ्रक उत्पादन की बात की गई है, वो भी भारत के किस राज्य में? तो दोस्तों वो है आंध्र प्रदेश, ठीक है। 65 नंबर है, निम्नलिखित में से कलपक्कम में क्या स्थापित है? तो कलपक्कम में परमाणु ऊर्जा स्थापित है। 66 है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा संसाधन नहीं है? तो एक दोस्तों मैग्नीज ऊर्जा संसाधन नहीं, जल, पेट्रोलियम, कोयला या ऊर्जा संसाधन है, लेकिन मैग्नीज नहीं है। क्वेश्चन नंबर 67 है, झरिया प्रसिद्ध है।
झरिया कोयले के लिए प्रसिद्ध है। मैंने अभी इसके पहले बताया ना कि झरिया किसके लिए प्रसिद्ध होगा? कोयले के लिए प्रसिद्ध है या रानीगंज। अब देखिए, कोलार संबंधित है, कोलार संबंधित है तो सोने से, ठीक है। 69 है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है? ऊर्जा का परंपरागत स्रोत कौन सा है? वो प्राकृतिक गैस होता है जो ऊर्जा का हमेशा चलने वाला स्रोत होता है। लेकिन अब न चलने वाला निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत गैर परमाणु या गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? जो गैर परंपरागत के अंतर्गत आएगा वो होगा सौर ऊर्जा। क्लियर? तो दोस्तों ये रहे कुल सत्तर क्वेश्चन। अगर आप पढ़ लेते तो यहाँ से पांच क्वेश्चन आपके board exam में फंस जाएगा भूगोल से, ठीक है। और दोस्तों बीस बहुविकल्पी प्रश्न जैसा कि आपको पता है आएगा, इतिहास भी मैंने करा दिया, भूगोल भी करा दिया, बच रहा है नागरिक शास्त्र और अर्थशास्त्र, वो भी अगले वीडियो में पार्ट बाई पार्ट करके करा दूंगा, ठीक है। I hope आप अच्छे से समझ चुके होंगे कि आपको किस तरीके से तैयारी करना है। इसका एक नोट्स बुक आप जरूर बनाइएगा, सभी सब्जेक्टों का एक अलग अलग नोट्स बुक बना लीजिए जिसमें कम से कम साठ से सत्तर अस्सी पेज हो, उस कॉपी को खरीदिए और अलग अलग नोटबुक आप बना लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा वीडियो? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि इस चैनल पर आपको घर बैठे फ्री में सभी सब्जेक्टों की तैयारी करा दी जाएगी और आप बेहतर रिजल्ट ला पाओगे board exam 2023 में, ठीक है। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में आ, social science के नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट अर्थात नागरिक शास्त्र और अर्थशास्त्र के साथ, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।